हेलो बच्चे, तो क्या हाल चाल है? तो यार डॉक्टर लोग तैयारी कर रहे हो ना NEET की? NEET का एग्जाम तुम्हारा आने वाला है और जोरों शोरों से मुझे पता है कि तैयारी चल रही होगी। यार डॉक्टर बन जाना आप, जो सपने तुमने देखे हैं, जो अपने माँ बाप को दिखाए हैं, वो पूरे कर लेना। अदरवाइज अगर आप डॉक्टर अब भी नहीं बने ना तो मतलब ज़िंदगी में डॉक्टर को कभी भी देखोगे ना तो काफ़ी तकलीफ होगी यार, मुझसे पूछो, ठीक है। तो देखो, बायो तो हम पढ़ रहे हैं, एन सी ई आर टी तुम्हारी हो चुकी होगी कंप्लीट, ये भी हो चुकी है और ये भी हो चुकी है, लेकिन हमें कैसे पता चले कि हमारी सिलेक्शन होगी या नहीं होगी? सर ये तो रिजल्ट के दिन पता चल जाएगा। नहीं नहीं, मैं तुम्हें अभी बता देता हूँ। आपने करना क्या है, बायो का कोई भी चैप्टर आपका कंप्लीट हो जाता है, तो अब वो चैप्टर कंप्लीट हो गया, आपको कितना आता है तो हम कैसे चेक करें, हम अपनी एक्यूरेसी को कैसे चेक करें? तो एक बुक आती है बेटा, हर पब्लिकेशन की आती है, ठीक है, अरिहंत की भी आती है, MTG की भी आती है, दिशा की भी आती है, ठीक है, और फिजिक्स वाला उनकी वहाँ पे भी मिल जाती है। मेरे पास अभी एक फिजिक्स वाला की ही एक ये जो thirty six year previous year के क्वेश्चन पेपर की बुक है, ठीक है, ये एक स्टूडेंट की बुक मेरे पास है। आज दिन को वो सॉल्व कर रहा था तो मैंने बुक देखी, मुझे थोड़ी अच्छी लगी और एक चैप्टर मैंने भी लगाया, तो फिर मुझे ना इसमें एरर थोड़े कम मिले और कुछ ऐसे बहुत पुराने क्वेश्चन हैं जो इन्होंने डिलीट कर दिए हैं। तो थोड़ा फिजिक्स वाला भी नया नया आया है मार्केट में, तो अप टू डेट रह रहा है, बहुत बढ़िया से इन्होंने मॉड्यूल को इसको सेट किया हुआ है, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा। बाकी अदरवाइज जिसके पास अरिहंत के MTG के पड़े हैं तो ये खरीदने की जरूरत नहीं है, ठीक है, नया खरीदना है तो खरीद लेना, अदरवाइज किसी को पुराने मिल रहे हैं किसी के MTG MTG के तो ले लो यार, कोई घबराने की जरूरत नहीं है, बुक कोई भी हो। लेकिन बस मेरा इतना कहने का मतलब है कि करना क्या है, आपने एक बार यहाँ से चैप्टर आपने सॉल्व कर लिया, पढ़ लिया पूरा N C E R T line by line पढ़ लिया, इसके टेक्सचुअल क्वेश्चन निकाल लिए, समरी को जरूर पढ़ लिया, उसके बाद डायरेक्टली यहाँ से चैप्टर को निकालो। अब जब तुम यहाँ से चैप्टर को निकालोगे ना, यहाँ से चैप्टर को निकालोगे और उसको सॉल्व करना स्टार्ट करो। और इसकी खासियत बताऊं क्या है, ये सिर्फ इसकी नहीं है, हर पीवाई की बात है। उसमें क्या है, इसी तरह से बांटा गया सिलेबस को। देखो अब मैं तुम्हें बताऊंगा कि इसमें क्यों मैं इसको इतना मतलब बोल रहा हूँ कि यहाँ से करो। देखो बच्चे, आपने कोई भी एनसीईआरटी का चैप्टर पढ़ लिया, मान के चलो अभी मैं सेल के ऊपर बात करता हूँ कि सेल चैप्टर मान के चलो आपने पढ़ लिया, ठीक है। अब एनसीईआरटी का पहला टॉपिक सेल के ऊपर यही है, an overview of cell and cell theory. तो इस टॉपिक के ऊपर कितने NEET में पहले क्वेश्चन आ चुके हैं, तो देखो पहले इसमें तेरह क्वेश्चन आ चुके हैं और आगे डेट भी दी गई है, दो हज़ार उन्नीस में आया हुआ है, दो हज़ार पंद्रह में आया हुआ है, पंद्रह में, ग्यारह में, दो हज़ार दस में, तो उसके बाद यहाँ पे नाइनटीन नाइंटी से लेकर यार, तो ये सारा इस टॉपिक के ऊपर जितने क्वेश्चन आए वो सारे यहाँ पे दिए हैं। आपने एनसीईआरटी पढ़ ली, ये लगा लिया तो कॉन्फिडेंस बूस्ट हो जाएगा आपका। ऐसे ही देखो आप next prokaryotic cell, next topic, उसके बाद cell membrane and cell wall, उसके बाद next topic endomembranous system, endomembranous system के बाद आगे करते हैं, इसको बता देता हूँ पूरा ना। उसके बाद है माइटोकॉन्ड्रिया, प्लास्टिड, राइबोसोम, इसके ऊपर जितने क्वेश्चन आए हैं इन टॉपिक्स के ऊपर वो सारे यहाँ दिए गए हैं NEET के, ठीक है। उसके बाद आपका साइटोस्केलेटन, ये सारी चीज़ें, सीलिया वगैरह, न्यूक्लियस एंड माइक्रोबॉडीज। तो मैं मेरा कहने का यही मतलब है कि एनसीईआरटी में जैसे टॉपिक्स को बांटा हुआ है ना, टॉपिक चैप्टर में पहले दूसरा तीसरा, उसी तरह से यहाँ पे टॉपिक्स को बांटा हुआ है और वो जो पुराने क्वेश्चन आए हुए हैं उस चैप्टर के वो सारा, मतलब एक एनालिसिस बहुत अच्छा है, ठीक है। इन लोगों ने काफी मेहनत की है बनाने में। इन लोगों ने क्या, जैसे भी पीवाईक्यू बनता है, अब पीवाईक्यू किस चैप्टर का है, किस टॉपिक का है और किस साल आया है, वो सारा इसमें लिखा है।
अब मान के चलो तुमने कोई चैप्टर पढ़ा, breathing and exchange of gases आपने पढ़ लिया। अब देखो सर मेरी एन सी ई आर टी कंप्लीट है, ठीक है भाई, मैंने एन सी ई आर टी का breathing and exchange of gases बहुत बार पढ़ लिया, बहुत बढ़िया, मैंने इसके शॉर्ट नोट्स भी बना लिए, बहुत अच्छी बात है। अब एक चीज अगर तुम और ऐड करो, देखो कितना मजा आएगा। सर मेरा breathing and exchange of gases complete है, नाइनटीन एटी एट से लेकर तेईस तक जितने भी क्वेश्चन उस टॉपिक के ऊपर हैं वो सब मुझे आता है, वो सब मैंने सॉल्व कर लिया, लगा लिया। अभी तक का जो भी सवाल उसमें पूछा गया मुझे आता है, आप पूछो। कॉन्फिडेंस बढ़ गया ना, कॉन्फिडेंस बढ़ गया एकदम से, इतना बोलने से ही बढ़ गया, तो कितनी इंपॉर्टेंट है ये बुक, समझ में आ रहा है। और एक टिप मैं आपको दूंगा, इन बुक्स में कहीं कोई भी पब्लिकेशन की लोगे पी वाई क्यू दो हज़ार सोलह के बाद के सवालों पर स्ट्रेस देना। दो हज़ार सोलह के बाद क्योंकि एन सी ई आर टी से आ रहा है और दो हज़ार सोलह के बाद ही नीट आया, तो प्योरली नीट से क्वेश्चन या एन सी ई आर टी से क्वेश्चन आ रहा है नीट में, तो आपको एन सी ई आर टी प्योरली पढ़नी है। और दो हज़ार सोलह के बाद का अगर आपको सवाल नहीं बन रहा है, that means आप एन सी ई आर टी में कहीं लैक कर रहे हो, कॉन्सेप्ट आपका कहीं वीक है, तो घबराने की जरूरत है। दो हज़ार सोलह से पहले का कोई सवाल नहीं बन रहा है, अजीब लग रहा है। नब्बे के सवाल तो ऐसे आपको एटी, नाइनटीन, नाइनटी के, नाइन्टी फोर के, नाइन्टी नाइन के क्वेश्चन तो ऐसे आएंगे ना कि सर ये क्या पूछ रहा है, ये तो हमने पढ़ा ही नहीं कहीं भी। घबराना मत, उन सवालों को पढ़ा ना, पीछे सिर्फ जवाब नहीं लिखे, एक्सप्लेनेशन दिया है कि क्या आंसर है, एक्सप्लेनेशन को पढ़ो, किसी तुकबंदी लगाओ, थोड़ा समझ लो, एक्सप्लेनेशन बिठा लो दिमाग में, that's it. उस पर ज्यादा अध्ययन करने की जरूरत नहीं, आप ढूंढना शुरू करोगे, क्योंकि एन सी ई आर टी अपडेट होती रहती है यार, सिलेबस कटता रहता है। और बार बार कहा गया है कि एन सी ई आर टी से पेपर आएगा, तो वो बेवकूफ हैं जो पिछले मतलब उन क्वेश्चंस पे भी लड़ रहे हैं। और कुछ कोचिंग वालों को तो मैंने देखा है एक चैप्टर को इतना खींचेंगे इतना खींचेंगे कि वहीं पी एच डी करवा देंगे। अबे नहीं, हमको सिर्फ मेडिकल कॉलेज में एंटर होने के लिए एन सी ई आर टी पढ़नी है, हमको अभी डॉक्टर थोड़ी बनना है, डॉक्टर बनने के लिए एन सी ई आर टी पढ़नी है, ना कि एन सी ई आर टी पढ़ के डॉक्टर बन जाओगे। ये मिथ को चेंज करो, ये बेवकूफियां मैंने की हुई है अपने टाइम पे, तो लेकिन मैं अपने स्टूडेंट्स को नहीं करने देता, तो तुम भी मत करना यार, ठीक है ठीक है। तो ये बुक मंगवाओ, ज़्यादा टाइम नहीं लूंगा। स्पेशली मैंने पी वाई क्यू के लिए आपको किया कि पी वाई क्यू आप खरीद लो अगर अभी तक नहीं खरीदी है, अगर खरीद के रखी है अलमारी में उसको निकालो, है ना, वो अलमारी के लिए नहीं है, उसको निकालो और कल से सॉल्व करना स्टार्ट करो। और जो भी चैप्टर आपका कंप्लीट हो जाता है, एन सी ई आर टी हो जाती है, तो जो ये चार लाइनें मैंने बोली, ये मुझे आप कमेंट पे लिखोगे कि सर मेरा ये चैप्टर यहाँ से लेकर यहाँ तक कंप्लीट है, एन सी ई आर टी मैंने इतनी बार पढ़ ली है और इसके इतनी को, इतने क्वेश्चन मतलब नाइनटीन एटी एट से लेकर टू थाउजेंड तक जितने क्वेश्चन आए मेरे हो गए, ठीक है। तो thank you so much, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा। अब ये जो इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दी है ये आप तक ना रहे, अपने दोस्त तक भी पहुंचाओ, जितना हो सके वीडियो को शेयर करो, हमारी टीम भी थोड़ी मोटिवेटेड रहती है। और ऐसे ही नीट के रिलेटेड अपडेट पाने के लिए, नीट की तैयारी कर रहे हो या नीट का सपना देखा हुआ है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। हर कुछ ना कुछ दिन मैं नीट के रिलेटेड वीडियोस अपलोड करता रहता हूँ। और आपके मन में नीट के लिए कोई सवाल है, पढ़ाई के रिलेटेड कोई सवाल है, तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में मुझे बताओ, रेलेवेंट होगा तो मैं उस पर वीडियो ही बना दूंगा, अदरवाइज आपको कमेंट में जवाब मिल जाएगा। Thank you so much.